नमस्कार में देक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है डियोडेंट लगाना आम बात है पसीने की बद्बू को दूर करने और खुद को फ्रेश रखने के लिए धिकांश लोग पर्फियूम और डियोडेंट का इस्तमाल करते हैं लेकिन बहुत कम लोग एक बात जानते हैं कि डियोडेंट लगाने के घा तक नुकसान भी है यहां तक कि डियोडेंट लगाना ब्रेस्ट कैंसर का कारण बन सकता है और ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं के साथ साथ पुर्शों में भी होता है खास सोर पर कई महिलाएं पसीना रोकने और बदबू से बचने के लिए रोजाना एंटी परस्पिरेंट और डियोडरेंट का इस्तमाल करती है ये प्रोडक्ट सीधे स्किन के संपर्क में आते हैं वहीं ब्रेस्ट के पास अंदराम में इनका रोजाना इस्तमाल बड़ा नुकसान पहुचा सकता है कुछ स्टडीज में दावा किया गया है कि रोजाना डियोडरेंट लगाने के बड़े नुकसान हो सकते हैं और ये ब्रेस्ट कैंसर तक का कारणम बन सकता है तरसल एंटी परस्पिरेंट डियोडरेंट में मौझूद अलमुनियम शरीर के लिए बेहद हानिका रखो सकता है ये पसीना बहाने वाली वाहिनियों पर रस्थाई प्लक लगा कर पसीने को रोकते हैं इससे हेस्ट्रोजन हॉर्मोन प्रभावित होता है साथ ये सवाल उठाया जाता है कि क्या एंटी परस्पिरेंट और अन्य स्किन केर प्रोड़क्ट से ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है या रही इस मामले में American Cancer Society कहती है कि इस बात का कोई वैग्यानिक प्रमार नहीं है कि एंटी परस्पिरेंट का उप्योग करने से इस तन कैंसर होता है या इसके मरीजों को ज्यादा सबस्या होती है जब कि ये बात कही गई है कि एंटी परस्पिरेंट से अलमुनियम लवार तवचा के जरीय और शोशित हो सकते हैं और इस तन के उत्खों में जमा हो सकते हैं जो इस तन के लिए बहुत हानिकारक है ऐसे में बहतर यही है कि एंटी परस्पिरेंट डियोडेंट का लंबी समय से उप्योग कर रहे हैं लोग सतर्क हो जाएं